हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हीमोफिल XT Syrup के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर आपको जो साल्ट कॉम्पोजिशन फार्मूला ड्रग देखने के लिए मिलता है उसके बारे में जानेंगे, मतलब दवाई कौन सी देखने के लिए मिल जाती है और वो दवाई क्या वर्क करती है, किस तरीके से वर्क करती है, पूरी जानकारी इसी वीडियो में इस सिरप के बारे में हम जानेंगे। तो अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, सब आज को पहली बार सुन रहे हैं, तो अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास आज जो है वो है हीमोफिल XT Syrup है, जिसके अंदर आपको जो दवाई देखने के लिए मिलती है Ferrous Ascorbate और Folic Acid आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। दो आपको इसके अंदर दवाई देखने के लिए मिलती हैं। ये दोनों मैं आपको दिखा भी देता हूँ किस किस क्वांटिटी में आपको देखने के लिए मिलती हैं। तो आप देख सकते हैं आपको Ferrous Ascorbate, आपको एलिमेंटल आयरन इसके अंदर तीस एम जी में देखने के लिए मिल जाता है। Folic Acid आपको वन पॉइंट फाइव एम जी में देखने के लिए मिल जाता है, आप यहाँ देख सकते हैं। ओके, तो आपको बस ये दो ही दवाई इसके अंदर देखने के लिए मिल जाती हैं और ये आपको डेढ़ सौ एम एल की सिरप देखने के लिए मिलती है मार्केट में। मैं आपको इसका प्राइस भी दिखा देता हूँ। देखिए एक सौ बीस रुपये की ये सिरप जो है आपको मिल जाती है। तो इसका जो वर्क है इस सिरप का ये है, ये आपकी बॉडी में जो खून की कमी हो जाती है, आरबीसी जब काउंट कम हो जाते हैं आपकी बॉडी में, तो ये उसको इंक्रीज़ करने में आपकी हेल्प करती है। और मैं आपको बता दूं, आपकी बॉडी में नॉर्मल जो आरबीसी काउंट होना चाहिए, मतलब ब्लड होना चाहिए, वो आदमियों के बॉडी में ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह पॉइंट तक नॉर्मल होता है। चौदह मतलब बहुत सही है, बिल्कुल एकदम बढ़िया है, उससे ऊपर नहीं होना चाहिए। ओके, और ग्यारह बिल्कुल लो है, इससे नीचे नहीं होना चाहिए आदमियों में। और जो लेडीज़ होती हैं उनमें दस, ग्यारह, बारह, बारह तक, मतलब दस से लेके बारह तक जो ब्लड होता है वो होना चाहिए, ब्लड पॉइंट जो होते हैं। ओके, तो ये आपका खून बढ़ाने में हेल्प करता है, जो आपके ब्लड सेल्स होते हैं आपकी बॉडी में उनको इंक्रीज़ करने में हेल्प करता है। अगर एक आध पॉइंट आपके गिर जाते हैं तो, अगर आपके जैसे कि जो ब्लड सेल्स हैं, जो ब्लड है आपका ज़्यादा कम हो गया है, जैसे कि आपकी बॉडी में छः, सात या चार पॉइंट रह गया है, तो ये सिरप जो है ये या इससे रिलेटेड कोई भी अदर सिरप्स जो आपको मार्केट में मिल जाती हैं वो आपकी हेल्प नहीं कर सकती। फिर आपको क्या है, पूरा ट्रीटमेंट आपको करवाना पड़ेगा आपके किसी भी करीबी डॉक्टर के पास जाकर। वो क्या होता है, इसके इंजेक्शन आते हैं आयरन वाले, वो आपके आयरन के इंजेक्शन लगाएंगे, लेकिन वो डायरेक्ट नहीं लगते हैं, आप उनको गलती से भी कभी डायरेक्ट मत लगवाना, वो बोतल में लग के जब भी आपकी बॉडी में इंजेक्ट किए जाते हैं। ओके, तो ये मतलब कि जब आपकी बॉडी में, मैंने आपको बताया, जब ज़्यादा ब्लड कम हो जाता है तो आप अपने किसी भी डॉक्टर से कंसल्ट करें और उनकी मतलब कि उनकी सलाह के बिना कोई भी अदर मेडिसिन या कोई कुछ मत खाएं। और वो आपको जब आपका इलाज करेंगे तो आपको टैबलेट, कैप्सूल्स वगैरह आयरन के और भी बहुत सारी मेडिसिन उसके साथ देंगे, जो कि आपका ब्लड ग्रो करने में जल्द से जल्द हेल्प करेंगे। ओके, तो आपको बस ये जो सिरप्स लेने हैं उसी कंडीशन में लेने हैं जैसे कि आपका एक या दो पॉइंट ब्लड कम हो गया है, या आपकी बॉडी में ब्लड की कमी से हाथ पाँव में दर्द होना, थकन होना, या आपको सुस्ती आना, ऐसी कोई भी दिक्कत परेशानी होती है, ऐसे कोई भी सिम्टम्स आपको अपनी बॉडी में दिखते हैं, तब आप इनको ले सकते हैं। आप इसको पीजिए और आपकी बॉडी में जो भी मतलब कि ब्लड की कमी होगी, आपको, आपके मम्मी पापा को, आपके बच्चों को, किसी को भी ऐसी कोई दिक्कत परेशानी हो रही होगी तो वो जल्द से जल्द दूर हो जाएगी। ओके, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मतलब कि इसी सिरप से होगी। अगर आपको ये सिरप आपके मतलब कि एरिया में नहीं मिल पाती है तो आपको सिंपली क्या करना पड़ता है, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ आपको क्या करना है। इसके अंदर आपको जो दवाई देखने के लिए मिलती है, कॉम्पोजिशन देखने के लिए मिलता है, उसको आप देखकर अदर कंपनी की बेटर और दवाई ले सकते हैं। ओके, जैसे कि इसके अंदर आपको इस साल्ट कॉम्पोजिशन मिला तो आप क्या करना, मेडिकल पर जाकर इसका नाम ले देना कि आपको या तो इसको दिखा देना, स्क्रीनशॉट ले लेना आप मेरी वीडियो में से, इसको दिखा देते हैं कि इस साल्ट की आप मुझको सिरप दे दीजिए। ओके, वो आपको अदर कंपनी की निकाल कर दे देंगे। मैं आपको सिरप भी दिखा देता हूँ किस प्रकार की आपको इसके अंदर सिरप देखने के लिए मिलती है। देखिए इस तरीके की कुछ आपको ये सिरप देखने के लिए मिल जाती है, बॉटल देखने के लिए मिल जाती है डेढ़ सौ एम एल की, और मैंने प्राइस तो आपको दिखाई दिया है। अब मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपको इसको पीना है। अगर आपकी बॉडी में ज़्यादा दिक्कत हो रही है, आपको ज़्यादा परेशानी हो रही है, तो आप इसको पूरा भर भर कर सुबह शाम पी सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है तो आपको क्या करना है, आपको बस रात में, मतलब कि रात में एक ढक्कन लेकर आपको पीकर सो जाना है। और अगर आप पर ऐसे डायरेक्ट नहीं पी जाती है दवाई, अगर आप डायरेक्ट नहीं पी पा रहे हैं तो आप एक कप में गुनगुना पानी कर लें थोड़ा सा, मतलब कि ये मान लीजिए इसमें जो आपको दवाई भरी जाएगी इससे ये दो ढक्कन आप गर्म पानी कर लीजिए और एक ढक्कन उसमें डालकर मिलाकर पी लेना। ओके, तो आपको जो भी दिक्कत परेशानी हो रही होगी ब्लड की कमी से वो दूर हो जाएगी। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो सिरप्स हैं आप कभी भी जैसे प्रेगनेंसी के जो स्टार्टिंग डेज़ होते हैं, जैसे कि आपके मान लीजिए वन टू थ्री मंथ जो होते हैं, स्टार्टिंग के जो थ्री से फोर मंथ के अराउंड होते हैं, तो इन सिरप्स को आप जब मत लेना, वो भी अपने बिना डॉक्टर के किसी कंसल्टेशंस के बिना, क्योंकि ये जो सिरप्स होते हैं आपके बेबी को हार्म पहुंचा सकते हैं और दिक्कत परेशानी आपको हो सकती है। तो आपको मैं कंसल्ट करूंगा कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं, प्रेगनेंसी में अगर आप इसको लेने की सोच रहे हैं तो पहले आप किसी भी करीबी डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। आप किसी भी अपने रिश्तेदारों के या किसी के चक्कर में ना पड़ें, आपकी लाइफ है, आपके बच्चे की लाइफ है, तो इसलिए आप कोई भी रिस्क ना लें। तो आज की वीडियो यहीं तक। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो बस छोटा सा काम कर लीजिए, अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। तो चलता हूँ, मिलता हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में।